Welcome friend, my name is Mohammad Asraf और आप सभी को स्वागत है हमारे YouTube channel Asraf tech पे। फ्रेंड, मैं आज आपके लिए कुछ ऐसा एप्लीकेशन लेके आया हूं जिसके मदद से फ्रेंड आप अपने किसी भी डिलीट हुआ फ़ोटो को रिकवर कर सकते हो, किसी भी डिलीट हुआ फ़ोटो को बैकअप ले सकते हो। तो फ्रेंड, प्ले स्टोर पे बहुत सारे एप्लीकेशन मौजूद है, पर फ्रेंड उसमें से मैंने कुछ एप्लीकेशन को यहाँ पे चूज़ करके रखा है जो मैं आज आप लोगों को बतलाने वाला हूँ कि किस तरह आप इस एप्लीकेशन के मदद से आप अपने डिलीट हुआ फ़ोटो को बैकअप ले सकते हो, डिलीट हुआ फ़ोटो को रिकवर कर सकते हो। तो फ्रेंड यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने जो अपना चार एप्लीकेशन यहाँ पे सिलेक्ट करके रखा है। तो फ्रेंड diskdigger एप्लीकेशन के बारे में तो आप सबको ही पता ही होगा कि ये एप्लीकेशन क्या है और ये किस तरह वर्क करती है। तो फ्रेंड मैं आज बात करूंगा इन तीन एप्लीकेशन के बारे में जिससे फ्रेंड आप अपने डिलीट हुआ फोटो को रिकवर कर सकते हो। तो फ्रेंड ये तीनों एप्लीकेशन का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पे दे दिया है, वहां से जाके फ्रेंड आप एप्लीकेशन को डाउनलोड करके अपने डिलीट हुआ फोटो को बैकअप ले सकते हो। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं इन तीनों एप्लीकेशन का नाम यहाँ पे पूरा सेम है और इसका जो लोगो है वो अलग अलग है। तो फ्रेंड चलिए बात करते हैं सबसे पहला वाला एप्लीकेशन के बारे में। तो फ्रेंड इसे यहाँ से हम ओपन कर लेते हैं। तो फ्रेंड आप कोई भी एप्लीकेशन जब ओपन करते होंगे सबसे पहले फ्रेंड आपको एक परमिशन अलाउ करना पड़ता है। तो फ्रेंड परमिशन को अलाउ कर दें। उसके बाद फ्रेंड आप देख सकते हैं एप्लीकेशन यहाँ पे हमारा ओपन हो गया है। उसके बाद फ्रेंड फ़ोटो रिकवर करने के लिए हमें यहाँ से स्कैन पे क्लिक करना पड़ेगा। तो फिर चलिए यहाँ से स्कैन पे क्लिक कर लेते हैं। उसके बाद जो भी ऐड आता है आपको सिंपली ऐड को क्लोज कर देना है। तो फ्रेंड यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो यहाँ पे photo backup रिकवर होना यहाँ से स्टार्ट हो गया है। तो फ्रेंड अभी देख सकते हैं 1200, 2000 इस तरह करके हमारा जो सारा फोटो है वो यहाँ पे एक एक करके बैकअप आना स्टार्ट हो गया है। फ्रेंड मैं एक बात आपको क्लियर कर देता हूँ, ये सारा जो एप्लीकेशन है आपको सारा photo backup नहीं देता है, कुछ कुछ आपका फ़ोटो जो होता है वो यहाँ पे बैकअप आता है। तो फ्रेंड देख सकते हैं हमारा जो यहाँ पे सारा फ़ोटो वो निकल के आ गया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड अप्रैल 2020 का जितना भी यहाँ पे फ़ोटो है वो यहाँ पे शो कर रहा है। इसका नीचे जाएंगे तो फ्रेंड यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जितना गैलरी में फ़ोटो है वो भी यहाँ पे शो कर रहा है और मेरा जितना भी फ़ोटो यहाँ से डिलीट हो गया है वो भी यहाँ से शो कर रहा है। तो फ्रेंड हमें क्या करना है, अगर इस फोटो को बैकअप लेना है तो फ्रेंड यहाँ से हमें क्लिक करना है। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे जो आप ये ऑप्शन देख पा रहे होंगे डाउनलोड का, इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद फ्रेंड देख पा रहे हो यहाँ पे आ गया do you want to recover, तो फ्रेंड यहाँ से आपको ओके कर देना है। फ्रेंड यहाँ से आप जैसे ओके करेंगे तो फ्रेंड ये फोटो आपका रिकवर हो जाएगा। तो फ्रेंड चलिए चलते हैं आप दूसरे एप्लीकेशन पे। तो फ्रेंड अब बात करते हैं इस एप्लीकेशन के बारे में। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं एप्लीकेशन का नाम भी सेम है, सिर्फ इसका लोगो अलग है। तो फ्रेंड इसको हमें क्लिक कर लेना है। उसके बाद फ्रेंड आपको एक परमिशन देके इसी भी अलाउ कर देना है। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं हमारा एप्लीकेशन पूरा ओपन हो चुका है। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे आपको क्लिक करके स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड ये एप्लीकेशन पे थोड़ा वक्त लगता है रिकवर होने में। तो फ्रेंड ये एप्लीकेशन जब आप यूज़ करेंगे तो फ्रेंड यहाँ पे आपको 100 परसेंट होने में कम से कम पाँच से सात मिनट लग सकता है। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको कुछ देर वेट कर लेना है। उसके बाद फ्रेंड आपको जो डिलीट हुआ फोटो यहाँ पे एक एक करके वापस आने लगेगा, फ्रेंड वहाँ से आप सारा फोटो को बैकअप ले पाएंगे। तो चलिए फ्रेंड ये अभी टाइम लगेगा, इसीलिए मैं आपको नेक्स्ट एप्लीकेशन को दिखलाता हूँ कि किस तरह आप उससे डिलीट हुआ फोटो को रिकवर कर सकते हैं। और फ्रेंड आप यहाँ पे जो हमारा तीसरा एप्लीकेशन देख पा रहे होंगे, इसका भी फ्रेंड नाम हमारा सेम है और यहाँ पे इसका सिर्फ लोगो यहाँ पे डिलीट हुआ लोगो बनाया हुआ है। तो चलिए फ्रेंड इस एप्लीकेशन को यहाँ से ओपन कर लेते हैं। हर बार की तरह इस बार भी फ्रेंड आपको एक अलाउ करके इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं हमारा Photo recovery यहाँ पे हमारा लोडिंग चल रहा है, यानी फ्रेंड हमारा जितना भी फोटो डिलीट हुआ है वह यहाँ पे बैकअप आ रहा है। तो फ्रेंड यहाँ पे हमको कुछ देर वेट कर लेना है। उसके बाद फ्रेंड आप यहाँ पे आपका सारा डिलीट हुआ फोटो यहाँ पे शो होने लगेगा एक एक करके। तो चलिए फ्रेंड यहाँ पे कुछ देर हम वेट कर लेते हैं। फ्रेंड यहाँ पे हमारा लोडिंग जो है वो कंप्लीट हो गया है। उसके बाद फ्रेंड यहाँ से आपको सिंपली बैक कर देना है। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो एप्लीकेशन से हमारा जो जितना भी फोटो वो बैकअप आ गया है। तो फ्रेंड यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारा फोल्डर बना हुआ है। फ्रेंड यहाँ से आपको उस फोल्डर को सिलेक्ट कर लेना है जिस फोल्डर का फोटो को रिकवर करना चाहते हैं। आप फ्रेंड यहाँ से एक एक फोल्डर पर क्लिक करके आप अपना फोटो को चेक कर सकते हैं कि किस फोल्डर से आपका कौन सा फोटो डिलीट हो गया था और यहाँ पर वो बैकअप आके शो हो रहा है। तो फ्रेंड इसी तरह आप इन तीनों एप्लीकेशन से डिलीट हुआ फोटो को रिकवर कर सकते हैं, बैकअप ले सकते हैं। तो फ्रेंड diskdigger एप्लीकेशन के बारे में तो आपको पता ही है कि ये किस तरह वर्क करती है। तो मैं आपको एक बार फिर दिखा देता हूं कि किस तरह ये एप्लीकेशन यूज़ किया जाता है। तो सबसे पहले फ्रेंड आपको diskdigger एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है, एक परमिशन दे के फ्रेंड एप्लीकेशन को अलाउ कर देना है। उसके बाद फ्रेंड आपको एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। और फ्रेंड यहाँ पे आप देख सकते हैं बस आपको यहाँ पे एक क्लिक करना है और आपका जो फोटो है वो एक एक करके बैकअप आना स्टार्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड सबसे पहले आपको क्या करना है, स्टार्ट बेसिक फोटो स्कैन पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका जो रिकवर है यहाँ पे स्टार्ट हो गया है और यहाँ पे फ्रेंड आपका वो सारा फोटो शो होने लगेगा जो फ्रेंड आपके पास से डिलीट हो गया था और जो अभी आपके गैलरी में मौजूद है। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं हमारा जो फोटो यहाँ पे अभी शो होने लगा है, जो अभी मेरे से डिलीट हो गया था वो यहाँ पे अभी शो हो रहा है। तो फ्रेंड यहाँ से आपको टिक करके और यहाँ से फ्रेंड आपको रिकवर वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपको फ़ोटो को रिकवर कर लेना है। और फ्रेंड मैं आपको आखिर में एक तरीका बतलाने वाला हूं जिससे फ्रेंड आप बिना किसी एप्लीकेशन के भी अपना डिलीट हुआ फ़ोटो को रिकवर कर सकते हैं। फ्रेंड आपको चले जाना है अपने फाइल मैनेजर पे। फाइल मैनेजर पे जाने के बाद फ्रेंड आप देख सकते हैं आप यहाँ पे अपना फाइल मैनेजर ओपन कर लें। फ्रेंड मैं एम आई का फ़ोन यूज़ कर रहा हूँ तो फ्रेंड एम आई का फाइल मैनेजर कुछ इस तरीके का होता है। आप अपना जो भी फ़ोन यूज़ कर रहे हो उसका फाइल मैनेजर ओपन कर लें। उसके बाद फ्रेंड आपको चले जाना है अपने फोल्डर पर और फ्रेंड यहाँ पर आपको ऑप्शन यहाँ पर सिलेक्ट करना है D C M. तो फ्रेंड ये देख सकते हैं ये जो डी सी I am ये हर मोबाइल में सेम होता है फ्रेंड, फोल्डर पे ये आपको ऑप्शन मिलेगा ही मिलेगा। तो फ्रेंड इस पर आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद फ्रेंड आपको इस थ्री लाइन पे जाना है। फ्रेंड अगर आपको कोई भी फोटो जो डिलीट हो गया उसे आप अगर बैकअप लेना चाहते हैं तो फ्रेंड ये मेथड को आपको यूज़ करना है। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको थ्री लाइन पे जाना है। उसके बाद फ्रेंड आपको यहाँ से चले जाना है सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं शो हिडन फाइल, यहाँ पे मेरा जो ऑप्शन अलाउ किया हुआ है तो फ्रेंड आपका यहाँ पे डिसेबल किया हुआ होगा। तो फ्रेंड इसे यहाँ से एनेबल कर देते हैं। उसके बाद चले जाते हैं फ्रेंड बैक। तो फ्रेंड पे आप बैक जैसे आएंगे तो फ्रेंड यहाँ पे आपको एक ऑप्शन आ जाएगा थंबनेल्स बोल के। और फ्रेंड यहाँ पे हमारा देख पा रहे होंगे तेरह सौ बारह फोटो यहाँ पे शो हो रहा है, यानी फ्रेंड हमारा जो तेरह सौ बारह फोटो है यहाँ पे बैकअप आके रखा हुआ है। तो फ्रेंड इनमें से आपको वो भी फोटो होगा जो आपसे डिलीट हो गया हो। तो फ्रेंड इस पे हमें क्लिक करना है और फ्रेंड आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो सारा फोटो है वह यहाँ पे भी शो हो रहा है। फ्रेंड इसे यहाँ से हमें सिलेक्ट करके हम फिर से इसे बैकअप ले सकते हैं। फ्रेंड आज का ये वीडियो आप सभी को अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ फ्रेंड नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर प्रेस करें ताकि हमारे आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए फ्रेंड मिलते हैं अगले किसी video पे।